आजादी का ये अमरुत महोत्सव भारत के जन जन का भारत के हर मन का परव बने साथियों आजादी के पचतर साल का ये परव आजादी का ये अमरुत महोत्सव एक ऐसा परव होना चाहिए जिसमें स्वाधित्ता संगराम की भावना उसका त्याक साक्षत अनुभव हो सके जिसमें देश के शहीदों को सर्दान्जली भी हो और उनके सपनों का भारत बनाने का संकल पे भी हो जिसमें सनातन भारत के गवरों की भी जलक हो जिसमें आधुरिक भारत की चमक भी हो जिसमें मनीश्यों के अध्यात्म का प्रकास भी हो जिसमें हमारे वेज्यानिकों की प्रतिवा और सामर्थ के दर्शन भी हो ये आयोजन हमारे इन 75 वर्सों की उपलब्धियों की दुनिया के सामने रखने का और अगले 25 वर्सों के लिए हमें एक रूप रेखा एक संकल्प भी देखा क्योंकि 2047 में जब देश आजादी की सताब्दी मनाएगा तब हम कहां होंगे दुनिया में हमारा स्थान क्या होगा भारत को हम कहां तक ले जाएंगे आजादी के बीते हुए 75 साल और आजादी का जंग यह हमें प्रेर्णा देगा एक पीठी का तयार करेगा और उस पीठी का के अधार पर यह 75 साल का पर्व भारत की आजादी की सताब्दी के लिए उस दिशा में मजबुती से जाने के लिए एक हमारे लिए दिशा दिर्सक हो प्रेरक हो और पुर्शार्त की भावना जगाने वाला हो